गाइस हम लोग डिस्कस करेंगे सेंट्रल एशिया मीट के बारे में। तो पहली इंडिया central asia summit अभी रिसेंटली होस्ट की गई थी हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। इस मीटिंग को अटेंड किया था Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan के प्रेसिडेंट्स ने। तो मैं चाहूंगा आप मैप की तरफ जाएं और इन कंट्रीज को देखें, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan. जाओ देखो जाके मैप की तरफ। और आपको बता दें इंडिया central asia summit जो है गाइस, इसने कंप्लीट कर लिए हैं अपने 30 साल के डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को। 30 इयर्स के इंडिया और central asia के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप अभी कंप्लीट हुए हैं, अभी जो पहली India Central Asia summit India के द्वारा जो होस्ट की गई उसमें। और इस समिट का रिजल्ट जो निकला वो क्या निकला, दिल्ली डिक्लेरेशन। और गाइज इंडिया ने चिंता जताई है किस चीज को लेकर कि इंडिया और central asia जो कि लैंडलॉक कंट्रीज हैं, इनके बीच में कनेक्टिविटी की कमी है, इंडिया central asia तक कनेक्ट नहीं होना चाहती, तो ये इंडिया ने चिंता व्यक्त, व्यक्त की है। और आप जानते हैं गाइस कि वी एग्रेसिवली वांट्स कि हमें central asia का मार्केट मिले, एग्रेसिवली वांट, बिकॉज हमारा आत्मनिर्भर भारत अभियान है, राइट। इसके थ्रू हम लोग मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दे रहे हैं। अब जब इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग होगी तो ऑब्वियस ही बात है डोमेस्टिक नीड्स को तो हम पूरा करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ हमें एक्सपोर्ट्स भी करना है, राइट। और central asia का मार्केट हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो काफ़ी नज़दीक भी है, राइट, और नज़दीक होने के कारण हमारे प्रोडक्ट्स महंगे नहीं होंगे, यानी कि शिपिंग कॉस्ट और वेरियस कॉस्ट नहीं लगेगी, और हम चाइना को जो है वो काउंटर कर सकेंगे, राइट। और जो क्योंकि चाइना central asia में बहुत ह्यूज इंटरेस्ट जो है वो ले रहा है, तो हम चाहते हैं कि central asia में हमारा मार्केट जो है वो हम क्रिएट करें। तो इसलिए वी वांटेड कि इंडिया और central asian countries के बीच में एक अच्छी कनेक्टिविटी जो है वो बिल्डअप हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो कि हम कनेक्ट कर सकें, हमारा सामान उन तक पहुंच सके। एंड लीडर्स ने अनाउंस किया एक प्लान कि नई दिल्ली के अंदर जो है वो सेंट्रल एशिया सेंटर जो है वो तैयार किया जाएगा और एक प्लान बनाया जाएगा। इवन अनाउंस किया गया दो वर्किंग ग्रुप्स को, ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप्स को, अफगानिस्तान और चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट के लिए। और ये जो पूरी कंट्रीज जो है central asian countries है, उन्होंने हाईलाइट किया तापी गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट की इंपॉर्टेंस को। अब तापी गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट क्या है तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। अभी शॉर्ट में आपको बता देता हूं कि ये जो प्रोजेक्ट है वो तुर्क, तुर्कमेनिस्तान से शुरू होता है। तुर्कमेनिस्तान में हम लोग को गाल्कनिशक, गाल्कनिशक ऑयल फील्ड्स देखने को मिलती हैं, तो वहां से ये शुरू होता है और वहां से अफगानिस्तान पाकिस्तान होते हुए इंडिया आती है। मतलब कि एक पाइपलाइन है, गैस की पाइपलाइन, नेचुरल गैस की ये पाइपलाइन है तुर्कमेनिस्तान से इंडिया तक की, राइट। अब इस बीच अफगानिस्तान और पाकिस्तान आती है। आप जानते हैं कि अफगानिस्तान में भी इशू चल ही रहा है, राइट, मेजर इशू हम लोग को तालिबान का, आप लोग सब इससे वाकिफ हैं, जानते हैं। और पाकिस्तान के बारे में तो आपको पता ही है कि हमारा इशू चलता ही रहता है, राइट, उससे।
तो यही चीज़ है कि ये पाइपलाइन जो है वो जल्द से जल्द जो है वो शुरू हो, तो ये सेंट्रल एशियन की कंट्रीज जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान में जो इश्यूज जो चलते रहते हैं अक्सर, तो इसके बीच का जो है वो समाधान निकालें और तापी गैस पाइपलाइन को जो है वो शुरू करें, राइट। इवन जो ऑल्टरनेटिव रूट्स जो अवेलेबल हैं, जैसे कि इंडिया को अगर इन central asian countries तक पहुंचना है, इन लैंडलॉक कंट्रीज तक पहुंचना है, तो हम समुद्र के जरिए भी पहुंच सकते हैं। जैसे कि ईरान पर हम लोगों ने छावर पोर्ट जो है वो बनाया है, राइट, और इवन उसके जरिए हम पहुंच सकते हैं सेंट्रल asian countries तक। और इवन हम लोग international north south transport corridor के माध्यम से भी पहुंच सकते हैं बंदर अब्बास और जिसे प्रमोट किया जाता है रशिया और ईरान के द्वारा, उसके माध्यम से। तो ये international north south transport corridor क्या है, इस पर भी हम लोग अभी चर्चा करेंगे, इस, इसके बारे में भी। हालांकि मैं, मैं पहले आप लोग को पढ़ा चुका हूँ, बता चुका हूँ, बट फिर से हम लोग अभी डिस्कस कर लेंगे, आपको रिवाइज भी हो जाएगा, राइट। तो ये एक चीज़ है। तो अभी मेन मुद्दा क्या है, हमें सेंट्रल asian countries तक पहुंचना है, हमें वहाँ का मार्केट चाहिए जिससे कि हम वहाँ के आ, लोगों को अपने प्रोडक्ट्स बेच सकें और कमा सकें, राइट, कमाई कर सकें। तो ये कमर्शियल इंटरेस्ट दिमाग में रखो आप, और स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट भी है। इन कंट्रीज के साथ हमारे रिलेशनशिप अच्छे होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि इंडिया के लिए बेनिफिट है, क्योंकि इंडियन प्रोडक्ट्स वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बिकेंगे, है ना। तो ये चीज़ है। अब बहुत ध्यान से सुनो, central asia की इंपॉर्टेंस के बारे में हम लोग बात करेंगे, राइट, जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस। तो central asia गाइस एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन हम लोग को देखने को मिलती है यूरोप और एशिया के बीच में, राइट। यहां पर ह्यूज पोटेंशियल है ट्रेड करने का, ग्रोथ का ह्यूज पोटेंशियल है, इन्वेस्टमेंट का ह्यूज पोटेंशियल है। मतलब कि यहां पर ये मान के चलो कि नया नया खेल है, यहां पर कोई ज्यादा अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, बट अगर हम पहले कूद जाएंगे, यहां पर सेटअप करेंगे पूरी चीजें, तो थोड़े समय के बाद, क्योंकि आप देखिए कोई भी कंपनी जब सेटअप की जाती है तो उसका रिस्पॉन्स है वो आपको थोड़े समय के बाद मिलता है। अभी वहां पर कोई ज्यादा कॉम्पिटिशन नहीं है, तो हम पहले ही अगर बिजनेस में वहां पर घुस जाएंगे तो हम अपनी मोनोपोली क्रिएट कर देंगे। तो हम उस मार्केट के अंदर एंटर होना चाह रहे हैं, उस जगह पर एंटर होना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट का, ग्रोथ का, ट्रेड का ह्यूज पोटेंशियल है सेंट्रल asian countries के पास। और आपको बता दें सेंट्रल एशिया जो है वो इंडिया की नेबर तो नहीं है, तो इसलिए ये इंडिया के साथ अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करती है। तो इसीलिए ये बहुत मेजर जो इशू है वो कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा है हमारे लिए। जो आज की डेट में सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है कि सेंट्रल asian countries तक हमें पहुंचना है। अब इसके अलावा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की भी बात करें सेंट्रल एशिया की, तो यहाँ पर बहुत ह्यूज नेचुरल रिसोर्स है, जैसे कि crude oil, natural gas, gold, copper, aluminium, iron. तो अभी बताइए, मैंने आपको थोड़ा सा तापी के बारे में जो है वो बताया था, तापी। तो आप मुझे बताएं कि तापी जो है वो कहाँ से शुरू हो रही है। अब देखो तापी शब्द टी ए पी आई, इस शब्द से ही पूरे इनिशियल्स हम लोग को मिल रहा है। टी से क्या है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया, जरा बताओ नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर कि कौन सी कंट्री से तापी पाइपलाइन आ रही है। टी ए, ए यानी कि अफगानिस्तान, पी यानी कि पाकिस्तान, आई यानी कि इंडिया। तो बताओ जरा टी के बारे में कि टी क्या है, कहां से ये पाइपलाइन शुरू हो रही है, बताओ। तजिकिस्तान से हो रही है, तुर्कमेनिस्तान से हो रही है, कहां से हो रही है बताओ, अभी बताया थोड़ी देर पहले।
तो ये आपके लिए क्वेश्चन था। और बाकी आप समझ गए हो कि ये central asia की कंट्री जो है वो बहुत रिच है नेचुरल रिसोर्सेज में, यहाँ पर बहुत पोटेंशियल है ट्रेड करने का, इन्वेस्टमेंट करने का, मार्केट अपना एस्टैब्लिश करने का, राइट। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सब कुछ पॉइंट्स हैं, ये आप मेंस में लिख सकते हैं। अब हम आते हैं international north south transport corridor पर कि ये है क्या, अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा है क्या। तो इंडिया, ईरान, रशिया, तीन कंट्रीज का नाम याद रखना। कौन सी कौन सी कंट्री है? इंडिया, ईरान, रशिया। इन्होंने सितंबर 2000 में साइन किया था INSTC, international north south transport corridor agreement को, जिसके थ्रू ये एक कॉरिडोर बनाना चाह रहे थे, एक गलियारा बनाना चाह रहे थे, जो कि shortest multi modal transportation route होगा, जो कि इंडियन ओशियन को लिंक करेगा पर्शियन गल्फ, कैस्पियन सी के साथ ईरान और सेंट पीटर्सबर्ग के जरिए। मतलब कुल मिलाकर देखो क्या ये मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्टेशन रूट है। मल्टी मॉडल मतलब कि शिप के जरिए भी, मतलब कि समुद्र के जरिए भी आप यहां तक पहुंचोगे। मतलब international north south transport corridor सिर्फ रोडवेज वाला नहीं है, रेलवेज भी इंक्लूडेड है इसमें, वाटरवेज ट्रांसपोर्टेशन भी इसके अंदर इंक्लूडेड है, ठीक है। तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। ये कॉरिडोर बताया जाता है कि सबसे shortest multi modal transport route है, जो कि इंडियन ओशियन, पर्शियन गल्फ को कनेक्ट करेगा और ये ईरान और सेंट पीटर्सबर्ग से होते हुए कैस्पियन सी तक पहुंचेगा। अब इतना दिमाग नहीं लगाना है, सिंपल सी चीज ये ध्यान में रखनी है, international north south transport corridor जो है ईरान, रशिया, इंडिया के बीच में, Persian Gulf, Indian Ocean, Caspian Sea, ये याद रखना। ये तीन वाटर बॉडीज, ये तीन कंट्री याद रखना, ठीक है। तो इसमें पूरा समझ में आ जाएगा आपको कि ये तीन कंट्रीज मतलब कि लैंड रूट के थ्रू ये तीनों कंट्रीज एक कनेक्टिविटी क्रिएट करेंगी, और लैंड के जमीन के बीच में जो पानी वाला एरिया है वो ये तीन जो वाटर बॉडीज है, इंडियन ओशियन, पर्शियन गल्फ और कैस्पियन सी कवर करेंगी। मतलब मान के चलो अब रोडवेज है, अब जमीन पर ट्रेन भी चलती है, गाड़ी भी चलती है, हाईवेज भी होंगे, रेलवेज भी होंगे, तो रोडवेज और रेलवेज और वाटरवे, ये तीन मोड्स हैं, जिन तीन मोड्स के माध्यम से सबसे शॉर्टेस्ट रूट ये हम लोग को कहां तक तीनों कंट्रीज में पहुंचने का हम लोग को देखने को मिल रहा है, international north south transport corridor. Clear? तो ये चीज है। और ये 7200 किलोमीटर लंबा मल्टी मोड नेटवर्क है, शिप का, रेल का और रोड का। जैसे मैंने भी आपको बताया कि अगर कोई भी सामान अगर आपको पहुंचाना है तो रे, रेलवेज, वाटरवेज, रोडवेज के माध्यम से आप या तीन कंट्रीज में अपना सामान जो है वो पहुंचा सकते हो, बहुत ही शॉर्ट डिस्टेंस के माध्यम से। और इसमें कौन से कौन से क्षेत्र इन्वॉल्व हैं, तो इंडिया, ईरान, रशिया तो है ही, इसके अलावा बीच में अजरबैजान, अफगानिस्तान और central asia और यूरोप भी इसमें इन्वॉल्व है। बट मेन जो ये प्रोजेक्ट है इंडिया, ईरान, रशिया का, तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान रखना। तो यहां तक बात क्लियर हो गई। अब TAPI Project की बात करते हैं। टी ए पी आई, टी का मतलब तुर्कमेनिस्तान, ए का मतलब अफगानिस्तान, पी का मतलब पाकिस्तान और आई का मतलब इंडिया। तो ऐसे करके ये TAPI Project है। इसका उद्घाटन किया गया था 2015 में। नेचुरल गैस पाइपलाइन जो है जो कि डेवलप की गई है एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। नेचुरल गैस पाइपलाइन पूरा प्रोजेक्ट फंड कर रहा है एशियन डेवलपमेंट बैंक। और गाइस ये प्रोजेक्ट रुका हुआ है, क्यों रुका है आप जानते हैं, वो अफगानिस्तान के अंदर नाटक चल रहा है तालिबानियों का, और इंडिया पाकिस्तान के बीच में टेंशन चलती रहती है, तो इन मुद्दों के कारण ये प्रोजेक्ट जो है वो तापी पूरा नहीं हो पा रहा, रुक गया है। और TAPI Project के क्या बेनिफिट हैं, तो गाइस देखो आप लोग जानते हैं कि एनर्जी की डिमांड जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है और ये बढ़ना ही है, है ना। और इंडिया के पास हालांकि है दूसरी कंट्री का सपोर्ट है, ईरान से और दूसरी कंट्री से हम लोग अपनी तेल वेल नेचुरल गैस वगैरह ये सब चीज़ें मंगवा लेते हैं, ठीक है, अपना अपना काम चल जाता है। बट अगर यही चीज़ हमारे पास तुर्कमेनिस्तान से आ जाए, तुर्कमेनिस्तान से अगर हम नेचुरल गैस को बुलवा लेते हैं TAPI Project के माध्यम से, पहला पॉइंट ये तो एक तो हम लोग को सस्ती पड़ेगी क्योंकि नज़दीक होगी, अब नज़दीक होगी तो सस्ता पड़ना तय ही है, राइट। और दूसरा पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि इसके पास बहुत ज़्यादा रिजर्व है, बहुत भारी मात्रा में इसके पास रिजर्व है कि यानी कि इससे अगर हमने डील कर ली, डायरेक्ट पाइपलाइन बिछा दी, तो इंडिया में तो किसी के पास जाए ना जाए, हमारे पास तो गैस आनी ही है ये पाइपलाइन डलने के बाद, तो ये एक श्योरिटी जो है वो हो जाएगी। तो इसलिए ये हमारे लिए एक अट्रैक्टिव डील हमें देखने को मिलती है और तुर्कमेनिस्तान एक अट्रैक्टिव पोजीशन हम लोग को देखने को मिलती है, सस्ते में हमें मिल जाएगा और ईजिली जो है वो लगभग 15% इंडिया की जो नीड्स है, डिमांड है, उसको ये फुलफिल कर पाएगा। तो ये 15% का प्रोजेक्शन 2020 का रखा गया था। और तापी पाइपलाइन अगर आ जाती है, ये अगर सक्सेसफुल हो जाती है, तो इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान के जो मुद्दे हैं वो भी हो सकता है कि आपस में रिजॉल्व हो जाएं, राइट, क्योंकि आपस में डिस्कशन होगा, वार्ता होंगी, एक दूसरे के इंटरेस्ट को लेकर ही वार्ता होंगी, तभी हमें देखने को मिलेगा कि, क्योंकि अल्टीमेटली देखो, देखो इंटरनेशनल रिलेशंस में मैं आपको हमेशा एक चीज़ बताता हूँ, नए जुड़े हो तो सुन लो, there is no permanent friends और no permanent enemies. What is permanent? That is interest. कभी कोई परमानेंट किसी का दुश्मन नहीं होता, ना कोई दोस्त होता है। परमानेंट जो चीज होती है वो इंटरेस्ट होती है। तापी के केस में नेचुरल गैस सभी के लिए फायदेमंद है, नेचुरल गैस। अब जब पाकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान, अब इंडिया पाकिस्तान अफगानिस्तान का इशू आप जानते ही हैं गाइस, राइट। तो अगर ये नेचुरल गैस जो है उससे फायदा पाकिस्तान को भी होगा, अफगानिस्तान को भी होगा, इंडिया को भी होगा, तो ये फायदे वाली डील है। अब देखो फायदे वाली डील है तो सबने हाथ मिला लिए कि क्योंकि सभी के फायदे वाली डील है, राइट। किसी एक के फायदे की होती, दूसरे की नहीं होती, तो क्या होता, क्लैशेस होने लगते हैं। तो जब भी, भी म्यूचुअल इंटरेस्ट की बात आती है तो सब लोग इकट्ठा होते हैं। जैसे क्वाड की डील देख लो आप, क्वाड में Japan, America, India, United States, ये चार कंट्री क्यों मिल गई हैं? क्योंकि चारों का एक ही ऑब्जेक्टिव है, चाइना को जो है वो काउंटर करना, राइट। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में अपना डोमिनेंस जो है वो स्टैब्लिश करना, चाइना को काउंटर करना, राइट। वैसे तो इन्होंने कभी भी नहीं कहा है कि ये चाइना को काउंटर करने के लिए बनी है, but we know about it कि चारों कंट्री जो है वो लाइक माइंडेड है, एक जैसा सोचती हैं। तो ये म्यूचुअल इंटरेस्ट ही है जो इनको बांध के रखा है, कंबाइन मतलब बाइंड करके रखा है। तो गेम होता है म्यूचुअल इंटरेस्ट का।
जैसे आपको बताऊं मैं कि एक टाइम था कि जिस समय यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो पैलेस्टीन को सपोर्ट करती थी, आज की डेट में समय बदल गया, अब इसराइल को सपोर्ट कर रही है वो, बिकॉज इसराइल जो है वो, अ, पावरफुल कंट्री जो है वो बन चुकी है, राइट। ये वाली बात कभी सोचना इस बारे में कि कुछ नहीं होता यार। मेन चीज़ मैं भी आपको हमेशा कहता हूँ कि सिर्फ अपने इंटरेस्ट के लिए जो है वो काम करो। और कभी भी कोई, जैसे फॉर एग्जाम्पल आज, आज आपकी कोई कदर नहीं कर रहा, कोई वैल्यू नहीं करता, कुछ बोलते हो आप तो लोग आपकी सुनते नहीं है, राइट। आप क्योंकि अभी आप IAS की तैयारी कर रहे हो, कोई आपको सीरियसली नहीं लेता, राइट। लोग बल्कि उल्टा ही बोलते हैं कि कहाँ बनेगा तू, बेइज्जत करते हैं, है ना, ह्यूमिलिएट करते हैं कई बार कि तुझसे तो ना निकलेगा ये एग्जाम। क्यों डर रहे हो? समय समय की बात है, हंसा करो, मुस्कुराया करो, सोचा करो कि आज मैं, मेरा समय इस तरीके का है तो इसलिए चार लोग मुझे ऐसा बोल रहे हैं। आप ही होगे सेम, आप बदलोगे तो नहीं, आप ही होगे, बट सर्कमस्टेंसेस बदल जाएंगे। क्योंकि मैंने आपको क्या बोला कि लोग आपसे दुश्मनी या दोस्ती करेंगे आपको देखकर, आपके समय को देखकर। तो इसलिए आज की डेट में तैयारी करो। जो आज की डेट में आपको बोल रहा है कि तुझसे तो एग्जाम नहीं निकलेगा, जिस दिन IAS आपके नाम के आगे लग जाएगा ऑफिशियली, तो यानी कि IAS का एग्जाम आप क्लियर कर जाओगे, यही वो लोग होंगे जो आज की डेट में बोल रहे हैं कि तुझसे नहीं निकलेगा। यही आपके साथ ये बात मान के चलो कि रिलेशनशिप बिल्डअप करेंगे, अच्छा बोलेंगे कि भाई मुझे तो पता था यार तेरा निकलेगा, मैं तो जानता ही था। घर परिवार वाले जो आज की डेट में दूर भगने लगते हैं, सबके सब आपके घर में आएंगे, बिकॉज इंटरेस्ट, दुनिया इंटरेस्ट के पीछे भागती है और उसमें कोई बुराई नहीं है और कोई गलत बात नहीं है। You guys are preparing for civil services, इतना नॉलेज तो आपको होना चाहिए और इतनी मैच्योरिटी हो जानी चाहिए, क्योंकि आप लोग कॉमन मैन, कॉमन मैन बहुत सीरियस लेता है ये सब बातों को, इमोशनल हो जाता है, but you guys are bureaucrats, upcoming bureaucrats, आपको ये सब सीरियस सीरियस लेने की जरूरत नहीं है, आपके लिए नहीं बनी है सब सीरियसनेस वाली चीज़, इस फालतू चीज़। आपको जो सीरियस होना है इस देश के लिए होना है, इस देश की तरक्की के लिए सीरियस होना है आपको, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठ के पॉलिसीज बनानी है, चीफ मिनिस्टर के साथ बैठ के पॉलिसीज बनानी है, राइट, रूल्स रेगुलेशंस इंप्लीमेंट करने, इस देश के लिए काम करना। तो ये फालतू की चीज़ों को मत सोचो। जो आपको आज की डेट में बोल रहा है तो उससे एग्जाम नहीं निकलेगा, चुप रहो, उसको कोई रिप्लाई करने की जरूरत नहीं, क्योंकि रिप्लाई करोगे बहस होगी, आप, आप ही का टाइम वेस्ट होगा। उसने अपनी बात कर ली, आपको सिलेक्शन करके किसी को बताने की भी जरूरत नहीं, क्योंकि आप किसी के लिए थोड़ा ना कर रहे हो, अपने लिए कर रहे हो ना। आप अपने लिए कर रहे हो, किसी और के लिए कर रहे हो, किसी को बताने के लिए कर रहे हो IAS की तैयारी नहीं, आप अपने, अपने लिए कर रहे हो। You have to become a powerful person, इसलिए आप कर रहे हो, राइट। आपको उस प्रेस्टिजियस पोजीशन पर पहुंचना है, इसलिए आप कर रहे हो, है ना। तो उस पर फोकस किया करो। तो यही चीज़ है। तो तापी को हमने डिस्कस किया, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये पूरा टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तापी हमने डिस्कस किया, INSTC को हमने डिस्कस किया और एक आइडिया हमने लिया, अ, सेंट्रल एशिया मीटिंग के दौरान किन किन चीज़ों के बारे में डिस्कशन हुआ उसका आइडिया हमने लिया, राइट। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक।